Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आप लोग एक चीज जरूर सोच रहे होंगे कि सर ने all the activity based question बहुत ही बेहतरीन तरीके से करा दिया, हर चैप्टर का करा दिया, लेकिन एक चैप्टर का all the activity based question नहीं कराया था, जो कि था दोस्तों आपका चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है Geometric Construction. जी हाँ दोस्तों, 10वीं के बोर्ड के मैथ्स 2 के पेपर बहुत नजदीक है, बहुत क्या मतलब बहुत ज्यादा ही नजदीक है, लेकिन हमने आप सभी के लिए सब चीज डाल रखा है। हमने आपके लिए रेगुलर लेक्चर वीडियो पढ़ाया, ठीक है, हमने आपके लिए वन शॉट पढ़ाया, ठीक है, पूरा पूरा हमने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट फेवरेट और बहुत ज्यादा वायरल हमारा L M R video series पढ़ाया। जाके चेकआउट कर लेना, जिसने एल एम आर सीरीज नहीं देखा वो बहुत कुछ मिस कर रहा है। मतलब इसके अंदर इतनी ताकत है कि सिर्फ बच्चा ये देख के चले जाए तो भी बच्चा पास हो जाएगा, मतलब उसने कुछ पढ़ा नहीं रहेगा तो भी, ठीक है। तो एल एम आर वीडियो देख लेना। और एक चीज एक्स्ट्रा आपके लिए आज मैं ये वीडियो बना रहा हूं, जो कि है दोस्तों Geometric Construction. ये जो चैप्टर है ये बहुत ही अलग चैप्टर है, क्योंकि इसमें कंस्ट्रक्शन हमें करना होता है। तो क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं वो सब एल एम आर में मैंने कराया है, लेकिन आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट टिप रहेगा, कौन से क्वेश्चन को कैसे आप सॉल्व करोगे, ये इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताने वाला हूं। तो ये वीडियो को आप लोग थोड़ा सा एंड तक देख लेना दोस्तों। अगर आप ये वीडियो देख लेते हो तो Geometric Construction के जो वेटेज है ये पूरा फिक्स हो जाएगा, आप लोग को एक मार्क्स आपका कटेगा नहीं, ध्यान से देखना। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ज्यादा टाइम नहीं लूंगा आपका, क्योंकि मुझे बहुत फास्ट जाना है ये वीडियो के अंदर, और पूरा का पूरा जो चीजें हैं वो सिस्टमैटिक नहीं बनाऊंगा, मैं एकदम रफ डायग्राम बनाने वाला हूं, एकदम रफ, क्योंकि आप लोग को तो पता ही है आपको एग्जाम में प्रॉपर मार्क्स मिलेगा जब आप प्रॉपर डायग्राम बनाओगे। लेकिन अभी मैं आपको जो बता रहा हूं वो मुझे फास्ट बताना, ताकि मैं आपका कम से कम समय ले सकूं, क्योंकि मुझे भी पता है आपके, आपके पास टाइम की कमी है। और दोस्तों मैं ये समझता हूं कि कम समय में कैसे ज्यादा नॉलेज दिया जाए, और हमेशा से हमारे वीडियो का यही मकसद होता है, छोटे-छोटे वीडियोस के अंदर ज्यादा कंटेंट हम देते हैं। तो उसी प्रकार आ जाइए, ज्यादा वेस्ट नहीं करेंगे। तो सबसे पहले हमारा ये जो चैप्टर है Geometric Construction, इसमें कैसे क्वेश्चन आते हैं समझ लो। आपको मैं एक, एक अलग चीज बताऊं क्या, इसमें दो टाइप के क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं जिसकी कोई एक्सपेक्टेशन भी नहीं कर सकता। जैसे कि एक होता है आपका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। आपको पता है कभी-कभी ना 1 मार्क्स का क्वेश्चन जो वन बी में पूछता है ना, वन बी जो होता है आपका क्वेश्चन नंबर वन बी जो होता है ना, वो एक मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं, इसमें ऑप्शंस नहीं होता, ये आप जानते हो। उसमें पूछ देता है कि ड्रॉ अ लाइन, समझ लो आपको पूछा है draw a line segment of 5 centimetre, तो आपको बोल दिया जाएगा 5 सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ करो और उसको बाइसेक्ट करो। अगर आपको कोई पूछता है बाइसेक्ट करने के लिए एंगल, ये सॉरी परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करने पूछता है, तो कैसे बाइसेक्ट करना है, ये चीज हमने सातवीं आठवीं में पढ़ा था, दसवीं में पूछ सकता है एक मार्क्स के लिए। कैसे क्या करना होता है, 5 सेंटीमीटर का स्केल से लाइन बना दोगे, ठीक है। लाइन बनाने के बाद आपको अपना जो कंपास होता है, जो ज्योमेट्रिक कंपास होता है ना, ज्योमेट्रिक बॉक्स जरूर लेके जाना, ठीक है। और कल के दिन यानी मॉर्निंग में जस्ट आपका ज्योमेट्री के एक दिन, मतलब जो आपका पेपर रहेगा उसी दिन मॉर्निंग में 7 बजे के आसपास हम एक स्पेशल वीडियो डालते हैं, जैसा कि आप जानते हो हर पेपर के दिन सुबह सुबह मॉर्निंग में 7 बजे हमारा एक लास्ट मोमेंट टिप वीडियो आता है, तो उसको जरूर से अटेंड करना। ज्योमेट्री पेपर के दिन भी आपको एक लास्ट मोमेंट टिप वीडियो जरूर मिलेगा, इंतजार कर लेना, 7 बजे के आसपास मॉर्निंग में मिल जाता है वीडियो, तैयार रहना उसके लिए, ठीक है। तो इसको कैसे करोगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कैसे करना है, रफली बता देता हूं, ध्यान में रखना ये चीज। एक लाइन खींच देना, जो भी सेंटीमीटर का बोला रहेगा बनाने के लिए बना लेना। उसके बाद जो आपका कंपास रहेगा वो इधर मोर देन हाफ डिस्टेंस लेना। अब आपको अंदाजा मिल जाएगा कि इतना आधा है तो आधा से ज्यादा डिस्टेंस ले लो, ऊपर एक आर्क कट मारो, कट मारोगे उतना ही वही पॉइंटर रख के फिर नीचे कट मारो, तो यहाँ पे कट मारोगे। एंड सेम जितना आपने लिया था ना जिसमें कट मारा उसको चेंज मत करना, अब इस साइड रख दो, ये वाले पॉइंट पे रखो और फिर यहाँ पे कट मारो और उसी को यहाँ पे कट मारो, ये पॉइंट मिल जाएगा, ये पॉइंट मिल जाएगा। अब उसको स्केल की हेल्प से बस ज्वाइन कर दो, आपका बन जाएगा। देखना स्केल से एकदम स्ट्रेट, मेरा हाथ से मैं रफली बना रहा हूँ इसके लिए टेढ़ा मेढ़ा बन रहा है, लेकिन मेरा काम है आपको लास्ट मोमेंट में समझाना, बहुत कम समय बचा है लेकिन आपको समझा रहा हूँ। तो इस तरीके से ये दोनों लाइनें ना एक दूसरे को आधा आधा डिवाइड हो जाएंगे, यानी कि इधर जितना होगा उधर उतना होगा, ये आधा हो जाएगा, ये आधा हो जाएगा, और इसी को बोलते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, यानी क्या कि आपने परपेंडिकुलर तरीके से 90 डिग्री पे एकदम बाइसेक्ट कर दिया। तो ये एक मार्क्स का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। इसके अलावा और क्या पूछा जा सकता है, देखो ध्यान से, ध्यान से देखना, हर चीज बता रहा हूं। अब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के अलावा आपको एक और बहुत ज्यादा फेवरेट क्वेश्चन पूछता है 1 मार्क्स के लिए, वो होता है दोस्तों एंगल बाइसेक्टर। इसका नाम भी सुना होगा आपने, angle bisector, 1 marks category, same 1 question number 1 B में 1 मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। तो आपको बोला रहेगा कंस्ट्रक्टेड ट्रायंगल, सॉरी एंगल। तो आपको एंगल कैसे बनाना है, एक सीधा लाइन खींचना है, समझ लो आपको बोला है 80 डिग्री का एंगल बनाओ, तो इस प्रकार से प्रोटेक्टर इस पे रखना है और 80 डिग्री का मार्किंग करके इस प्रकार बना लेना है। समझ लो ये आपका 80 डिग्री बन जाता है, मतलब इतना तो 80 डिग्री नहीं होगा, चलो यहाँ पे ये 60 डिग्री का बोला है आपको, तो ये आपने 60 डिग्री बना लिया है और आपको बोलेगा एंगल को बाइसेक्ट करो, मतलब एंगल को भी आधा आधा बाइसेक्ट करो। तो आपको क्या करना है, ये वाले पॉइंट पे अपना कंपास रखना है, यहां से एक सूटेबल डिस्टेंस लेना है, कोई भी डिस्टेंस ले लो, इतना कट मारो, यहां से लेके मतलब यहां पे कट मारा और सेम उतना रख के यहां पे कट मारो, और उतना ही पॉइंट रख के, यानी उतना ही डिस्टेंस रख के अब ये वाले पॉइंट पे रखोगे अपना पॉइंटर को, फिर यहां पे एक कट मारो और सेम ये वाले पॉइंट पे रख के यहां पे कट मारो, आर्क मारो, तो ये आपको एक पॉइंट मिल जाएगा। अब ये पॉइंट से ये पॉइंट को कनेक्ट कर दो और सीधा लाइन खींच दो, आपका जो एंगल था वो दो हिस्सों में डिवाइड हो गया। तो इसको ही बोलते हैं हम लोग एंगल बाइसेक्टर। एक ये वाला एंगल बन गया, एक ये वाला एंगल बन गया। ये 60 डिग्री के एंगल को आपने दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया, तो इसी को बोलते हैं एंगल बाइसेक्टर। ठीक है, बन गया आपका एंगल बाइसेक्टर। तो ये दो यूनिक क्वेश्चन है जो आपके सिलेबस में नहीं है, Geometric Construction में आपके टेंथ स्टैंडर्ड में नहीं है, लेकिन ये आपने सातवीं आठवीं नौवीं में सीखा है। तो लेकिन कोई बोर्ड वाले होते हैं ना, जानबूझ के ये क्वेश्चन डाल देते हैं एक मार्क्स के लिए, तो आपका एक मार्क्स भी कीमती है। हर चीज हम पढ़ाते हैं दोस्तों, आप जानते हो, पूरा स्ट्रैटेजी वीडियो हमने बना रखा है आपके लिए, एलएमआर वीडियो बना रखा है, वन शॉट वीडियो बना रखा है, तो ये भी बहुत जरूरी था, इसके लिए हमने ये चीज आपको पढ़ा दिया। ये हो गया एक्स्ट्रा एक चीज, ठीक है। चलो अब जाते हैं हम लोग हमारे अगले पार्ट के ऊपर, जो कि होता है दोस्तों टेंजेंट को ड्रॉ करना। ठीक है, अब ये चैप्टर के अंदर ना और दो चीज इंपॉर्टेंट है, एक होता है टेंजेंट को ड्रॉ करना और दूसरा होता है ट्रायंगल को ड्रॉ करना। तो ट्रायंगल वाला लास्ट में सीखेंगे, सबसे पहले टेंजेंट को ड्रॉ करते हैं। And there are so many method to draw the tangents, ये आप जानते हो, और आपको अलग-अलग तरीके से आपको टेंजेंट ड्रॉ करने पूछेगा। क्विकली रिवाइज करवाता हूं आपको पूरा का पूरा टेंजेंट कैसे ड्रॉ करना है। समझ लो आपको कोई बोला है क्वेश्चन, टेंजेंट को ड्रॉ करो, और आपको बोला है बाय यूजिंग द सर्कल, याद रखना Using the centre of circle, यानी कि आपको बोला है कि एक टेंजेंट ड्रॉ करो, और वो टेंजेंट को ड्रॉ करने जब बोला है तो उसमें क्लियरली बोला रहेगा कि हमारा जो सेंटर ऑफ द सर्कल है उसको इस्तेमाल कर लो, या फिर बोला रहेगा एक पॉइंट पी है उस पर एक टेंजेंट बना लो। तो सबसे सिंपल तरीका क्या होता है टेंजेंट बनाने का, नॉर्मली एक सर्कल है 5 सेंटीमीटर का, 4 सेंटीमीटर का, जितना भी रेडियस दिया रहेगा आप बना लोगे। सर्कल बनाने तो सभी को आता है यार, इतना तो आपने पढ़ाई की होगी कि यार ये ना सिखाना पड़े कि सर्कल कैसे बनाते हैं यार, ठीक है ना, उतना तो आपको पता ही है। सर्कल बना लोगे। अब सर्कल बनाने के बाद समझ लो आपको बोला है कि एक पॉइंट पी है, आपकी मर्जी है, आपके एक पॉइंट पी ले लो, उस पर आपको क्या बनाना है, टेंजेंट बनाना है। तो हमेशा याद रखना जो सेंटर होता है ना उसी के लाइन में पी ले लेना, इजी होता है। तो आपने यहाँ पे एक पी पॉइंट ले लिया, अब इसके ऊपर मुझे टेंजेंट बनाना है। तो क्या करना, टेंजेंट बनाने के लिए आप सिंपल तरीके से क्या करोगे, यहां से क्या करोगे आप एक सीधा लाइन खींच दो चाहिए तो, यहां से क्या करोगे एक सीधा सीधा लाइन खींच दो। अब ये वाले पॉइंट पे ना, ये वाले पॉइंट पे ना क्या करना है आप लोग को, एक सूटेबल, अ, कंपास में डिस्टेंस ले लो, कंपास में सूटेबल डिस्टेंस, एक यहाँ पे एक आर्क कट मारो और एक यहाँ पे आर्क कट मारो, फिर उतना डिस्टेंस यहां से ले लो और एक यहां पे आर्क कट मारो और उसी प्रकार नीचे आर्क कट मारो और फिर यहां पे रख के इधर कट मारो, इधर कट मारो। ये जो पॉइंट मिलेगा आपको, ये दोनों को आपस में ज्वाइन कर लेना, बन गया आपका टेंजेंट। देखो टच होके आ गया, बन गया आपका टेंजेंट। तो ये सबसे पहला तरीका है टेंजेंट को ड्रॉ करने का। क्या किया हमने, जस्ट एक पॉइंट के लाइन खींच दिया, उधर से सूटेबल डिस्टेंस पे ये इधर कट मारा और उतना ही डिस्टेंस इतना होना चाहिए, जितना इधर से कट मारा उतना ही डिस्टेंस वहां पे मारा। फिर यहां पे पॉइंट रखा आपका पॉइंटर, यहां पे पॉइंटर रखा, एक आर्क मारा और वही आर्क नीचे भी मारा, फिर उतना ही रख के ये वाले पे, ये वाले पॉइंट पे, इस पे रख के इधर कट मारा और नीचे भी कट मारा, ताकि आपको क्या मिल जाएंगे, दो पॉइंट्स मिल जाएंगे। दोनों पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन करना, देखना ये सर्कल को टच होके जाएगा और ये बन जाता है आपका टेंजेंट। तो ये पहला तरीका है जिसमें आप लोग ये सर्कल के सेंटर का इस्तेमाल कर रहे हो। हो रहा है ना सर्कल का, सर्कल के सेंटर का इस्तेमाल, इसी से आप लाइन खींच रहे हो आगे, ये इस्तेमाल हो रहा है। तो कोई भी पॉइंट पी, जब सर्कल के ऊपर ही कोई पॉइंट पी है उस पे आपको अगर सेंटर का इस्तेमाल करके बनाना हो टेंजेंट, तो आप इस मेथड को फॉलो कर सकते हो। क्लियर है? और ऐसा पूरा का पूरा एग्जांपल हमने एलएमआर में कराया हुआ है। अगर आपको चाहिए रात में थोड़ा एक, एक घंटा एक्स्ट्रा जाग लेना, हमारा एलएमआर वीडियो भी इस चैप्टर का देख लेना। अगर आपने नहीं देखा होगा, ये एलएमआर वीडियो का पूरा लिंक कम्युनिटी टैब पे भी डाला हुआ है, प्लेलिस्ट भी एलएमआर का अवेलेबल है जिसमें मैथ्स वन मैथ्स टू दोनों के वीडियो है। तो मैथ्स वन का पेपर तो हो चुका है आपका, उसको भी देखना रहेगा तो बाद में देख लेना फ्यूचर के लिए, जो नाइन्थ स्टैंडर्ड का बच्चा है वो देख लेगा टेंथ स्टैंडर्ड के लिए, ठीक है। लेकिन एलएमआर अभी के लिए आपके पास टाइम है तो जाके चेकआउट कर लेना, ठीक है। उसके अलावा उसके अलावा और कौन सा मेथड है हमारे पास टेंजेंट को ड्रॉ करना है अगर, तो और कौन सा मेथड आ जाता है। दूसरा मेथड होता है दोस्तों कि आपको सेंटर का इस्तेमाल ही नहीं करना है, आपको सेंटर का इस्तेमाल ही नहीं करना है, फिर कैसे बनाओगे? यहां पे तो आपने सेंटर का इस्तेमाल किया। दूसरा मेथड ये है बाय विदाउट यूजिंग, क्या बोल रहा है, विदाउट यूजिंग सेंटर।
विदाउट यूजिंग सेंटर आपको टेंजेंट बनाना है, ठीक है, at point P, at point P, और ये पॉइंट पी कहां पे होगा, सर्कल के ऊपर ही होगा कहीं पे, ठीक है। तो सबसे पहले जो भी रेडियस का सर्कल दिया रहेगा बना लो, समझ लो आपको दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, जितने का भी सर्कल बनाने बोला रहेगा बना लिया। बीच में क्या होगा, एक सेंटर पॉइंट होगा, लेकिन ये सेंटर पॉइंट को हम लोग हाथ तक नहीं लगाएंगे, छुए तक छुएंगे नहीं, क्योंकि हमें विदाउट यूजिंग सेंटर, सेंटर का इस्तेमाल करना ही नहीं है। नॉर्मल केस होता जिसमें सेंटर का इस्तेमाल होता तो हम लोग यहाँ से एक सीधा लाइन खींचते, फिर ऐसा कट मार के ऐसा बनाते, लेकिन वो करना ही नहीं हमें। अब यहाँ पे केस में क्या करना है, तो समझ लो, मान लो कि एक पॉइंट पी है, यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्या बनाना है, टेंजेंट बनाना है। ये पॉइंट पी से इस प्रकार का टेंजेंट बनाना है, कैसे भी टेंजेंट बनाना है। अब क्या करना है, सबसे पहले एक स्केल ले लेना, यहां से एक ऐसा लाइन खींच दो अपनी मर्जी से, और यहां पे एक लाइन ऐसा खींच दो, और यहां पे एक लाइन खींच दो। इससे क्या बन जाता है, एक ट्रायंगल बन जाता है। एक ट्रायंगल बना लो, कैसे भी ट्रायंगल बनाओ, लेकिन ये सर्कल के अंदर ही एक इंस्क्राइब्ड ट्रायंगल बना लो, एक ट्रायंगल अंदर से ही बना लेना। ये जब ट्रायंगल आप बना लोगे दोस्तों, तो उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बता दूं। उसके बाद यहां पे एक मतलब नाम अगर देना है आप तो नाम दे सकते हो, समझ लो मैंने इसका नाम दे दिया ए, इसका नाम दे दिया बी। ये पॉइंट पी है हमारा। ट्रायंगल आपकी मर्जी से, बिना किसी नाप जोड़ कुछ भी स्केल ले लो, बस बना दो, नापना अपना गया तेल लेने, ठीक है ना, बस इसको ऐसा बना देना। और हमेशा याद रखना Geometric Construction में ये डायरेक्ट मैं बता के दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम की कमी है, मतलब मेरे पास नहीं, आप लोग के पास टाइम की कमी है, ताकि मैं फटाफट कम समय में आपको समझा सकूं। लेकिन एक मेरा हिंट याद रखना, टिप आप, आपको याद रखना, ऑलवेज रफ फिगर जरूर ड्रॉ करना, रफ फिगर जरूर से ड्रॉ करके आना। हो सकता है कभी बाई चांस भूल गया या फिर समझ में नहीं आ रहा तो रफ फिगर आपको हेल्प करेगा, और आपने रफ फिगर ड्रॉ किया रहेगा तो आपको मार्क्स पूरा का पूरा मिलेगा। नहीं तो कोई कोई सुपरवाइजर जो पेपर चेक करने वाले थे वो देखते हैं कि रफ फिगर ड्रॉ नहीं किया तो हाफ मार्क्स काट लेते हैं। तो always draw the rough figure first and then उसके बाद ओरिजिनल ड्रॉ करना है। हाथ से बना लो रफ फिगर चलेगा, लेकिन उसके बाद ओरिजिनल प्रॉपर तरीके से बनाना। तो एक पॉइंट पी से आप ट्रायंगल बना लोगे। अब ये ए पॉइंट पे आपका एक कंपास ले लो, एक सुटेबल डिस्टेंस ले लो, ए पॉइंट पे आपका पॉइंटर रखो और यहाँ पे ऐसा एक आर्क कट मारो, ठीक है। और ये नाम रख दो इसका, इसका नाम अगर जो रखना चाहते हो आप रख सकते हो। जैसे मेरे केस में मैं इसका नाम हमेशा रखता हूं एम और एन, इसका नाम एम और इसका नाम एन। ये दो पॉइंट आपको मिल गए। अब जो आर्क आपने ये ए से रख के एम एन जो बनाया ना, ये आर्क जो बनाया ना, उतना ही डिस्टेंस लेना, हिलाना नहीं है, उतना ही डिस्टेंस पी पे रखो, ये पॉइंट पी पे रखो उतना ही डिस्टेंस, और ये जो लाइन है बी वाला और पी वाला, इस पे ऐसा कट मारो, ये पूरा ऐसा कट मार लो, ये हो गया। अब ये जो आर्क बनाया आपने एम एन का, एम एन वाला, तो ये एम से लेके एन डिस्टेंस मिल गया आपको। तो यहां से एम और एम का डिस्टेंस ले लो, इतना डिस्टेंस, ये छोटू सा डिस्टेंस आपके कंपास में ले लो। अब ये जो पॉइंट आपको मिला है ना, इस पे ये पॉइंट रखो और यहां पे ऐसा कट मारो, यानी जो आर्क आपने पहले बनाया था वही आर्क पे एक दोबारा कट मारो, तो इससे आपको एक नया पॉइंट का जन्म हो जाएगा, नया पॉइंट आपको मिल जाएगा। अब ये पॉइंट को और पी पॉइंट को जोड़ दो आपस में, इधर से ऐसा जोड़ दो और इधर से ऐसा जोड़ दो। और कैसे जोड़ोगे, स्केल से जोड़ोगे। तो ये क्या बन गया आपका, टेंजेंट बन गया। और यही तो आपको बनाने बोला था कि draw the tangent without using the centre. तो आपने सेंटर का इस्तेमाल तक नहीं किया, लेकिन फिर भी आपने टेंजेंट बना लिया। तो ये था दूसरा तरीका टेंजेंट बनाने का। अगर कोई सर्कल के ऊपर ही पॉइंट है पी, उसके ऊपर मुझे कोई टेंजेंट बनाना है लेकिन विदाउट यूजिंग सेंटर, तो इस प्रकार बना सकते हो। और सेंटर का इस्तेमाल करके बनाना है तो सबसे पहला वाला मेथड जो बताया मैंने लाइन खींच के ऐसा वाला वो बना सकते हो। तो ये हो गया दूसरा तरीका, समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट लेते जाओ, मैं ज्यादा टाइम नहीं रुकूंगा क्योंकि देखो आप जानते हो कि मैं आपका कम समय में ज्यादा नॉलेज देने की कोशिश कर रहा हूं, तो टाइम ज्यादा प्रीशियस आपके लिए है। मेरे पास तो बहुत टाइम है, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं बना लूंगा, एक डेढ़ घंटे का वीडियो बना लूंगा, लेकिन मैं नहीं चाहता जो बाकी लोग कर रहे हैं तीन तीन चार चार घंटे को पढ़ा रहे हैं आपके लिए, मुझे नहीं समझता कि वो ज्यादा बेनिफिशियल होता है रिगार्डिंग कि आप अपना खुद का सेल्फ स्टडी करो इस, इस क्रिटिकल मोमेंट पे। तो फटाफट देख लो, उसके बाद जाके अपना पढ़ाई कर लेना, ठीक है। चलो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज देखो यहाँ पे नेक्स्ट, हाँ ये हो गया, इसको रफ कर लेता हूं, ठीक है। अब देखो, अब आपको कोई पूछता है कि ड्रॉ द टेंजेंट, मतलब कुछ ऐसा क्वेश्चन आया ड्रॉ द टेंजेंट, और क्लियरली उसमें बोल रखा है कि आपको एक ऐसा पॉइंट पे बनाना है, पॉइंट समझ लो पी पे बनाना है, जो कि है at a distance of, at a distance of some centimetre, मतलब कितना तो सेंटीमीटर है, मीटर ऐसा आपको दिया हुआ है, और आपको बोल रहा है कि जो पॉइंट पी है ना ये सर्कल पे नहीं है, ये थोड़ा सर्कल से दूर है। तो चलो मैं मान लेता हूं कि एक पॉइंट मैं मान लेता हूं जो कि बोला है कि ये 7 सेंटीमीटर दूर है, 7.2 सेंटीमीटर दूर है, अवे फ्रॉम द सर्कल. तो सबसे पहले आप सर्कल बनाओगे, समझ लो आपको बोला था रेडियस जो है सर्कल का, मैं अंदाजा बता रहा हूं, ठीक है ना, कुछ भी आ सकता है, तो जो भी सर्कल का रेडियस आएगा आपके क्वेश्चन में पढ़ लेना और आपका सर्कल बना देना, ठीक है। तो ये समझ लो आपका सर्कल बन गया, समझ लो 3 सेंटीमीटर का रेडियस बोला था, आपने बना लिया, तो 3 सेंटीमीटर का रेडियस बन जाएगा, ये उसका सेंटर पॉइंट तो होगा। अब सेंटर पॉइंट है, ठीक है, और आपको बोला एक पॉइंट पी जो है, जो डिस्टेंस है 7.2 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे, तो आपको क्या करना है, 7.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस यहां से खींच देना है। तो सीधा एक लाइन खींच दो ऐसा, और ये कितना होना चाहिए, यहां से यहां तक का 7.2 सेंटीमीटर होना चाहिए। ये पूरा कितना होना चाहिए दोस्तों, ये पूरा कितना होना चाहिए, 7.2 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। अब यहां पे ध्यान देना, अब यहां पे जो पॉइंट पी आया 7.2 सेंटीमीटर दूर, ये पॉइंट पे आपको टेंजेंट बनाना है। तो कैसे बनाओगे यार, टेंजेंट मतलब सर्कल से टच होना चाहिए, टेंजेंट का मतलब वही होता है ना सर्कल से, तो और यार यहां से सर्कल कैसे टच होगा, अरे बाबा होगा, कैसे होगा, ध्यान लगा के देखना। यहां पे आपको करना क्या है, सबसे पहले ये जो पी पॉइंट है और इसका नाम कुछ दे दो ओ पॉइंट, मतलब सेंटर पॉइंट है तो ओ नाम दे दो, सी नाम दे दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, नाम दे दिया। अब ये पूरे के पूरे ओ से लेके पी तक का जो डिस्टेंस है इसका ड्रॉ करो पहले परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। कैसे ड्रॉ करोगे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, सेम यहां पे पी पे पॉइंट रखो और इसका मोर देन हाफ डिस्टेंस ले लो, ये पूरे लाइन का मोर देन हाफ डिस्टेंस ले लो और ऊपर कट मारो ऐसा और नीचे कट मारो ऐसा, कट आ गया। सेम वही डिस्टेंस जो आपने लिया था, अब ओ पे रखो, फिर यहां कट मारो और ओ पे रखो, यहां पे कट मारो, तो आपको क्या मिल जाएंगे, दो पॉइंट मिल जाएंगे, एक यहां एक यहां, दोनों को जोड़ दो इस प्रकार से। क्या कर दिया आपने, दोनों को जोड़ दिया, ये आपका क्या बन गया, एक सीधा लाइन। तो ये आपने क्या कर दिया, ये लाइन को दो हिस्सों में काट दिया, ये बन गया आपका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। ये आपने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दिया। ये क्यों बनाया, क्योंकि ये जो पॉइंट मिला है, अब इसका नाम कुछ रख दो, जैसे कि मैं नाम रख देता हूं इसका एम, ये जो पॉइंट मिला एम पॉइंट, अब क्या करना है, ये एम पॉइंट पे आपका कंपास का जो धारदार हथियार, जो क्या बोलते हैं उसको, पॉइंट जो होता है वो रखना है, और पेंसिल का जो माउथ है वो ओ पे रखना है, मतलब एम से लेके ओ तक का डिस्टेंस लेना है। अब यहां से आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है, मतलब सर्कल मतलब एक आर्क ड्रॉ करो, यहां पे पॉइंट रखो, आपका कंपास रखो एम पे, और यहां से ऐसा कट मारो। तो ऐसा कैसे, कैसे कट मारेगा ये, ऐसा कट मारेगा, ठीक है ना, ऐसे कुछ कट मारेगा। ये पूरा सर्कल भी बना सकते हो लेकिन बनाने की जरूरत नहीं, सिर्फ आर्क मारो। आर्क जैसे कट मारोगे तो आपको यहां पे और यहां पे दो क्या मिलेगा, इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा। तो यहां से आपको क्या करना है, ये पॉइंट से पी पॉइंट को जोड़ देना है, ये पॉइंट से पी पॉइंट को जोड़ देना है, और यहां से इसको एक्सटेंड कर देना है बाहर, यहां से इसको भी एक्सटेंड करना है। बन गया आपका टेंजेंट। ये देखा टेंजेंट आपका, इसको चाहिए तो और आगे भी बढ़ा दो, ऐसा बन गया आपका टेंजेंट। यही आपका टेंजेंट, दो दो टेंजेंट एक ही साथ बना लिया। यानी कि जब आपको कोई भी एक सुटेबल डिस्टेंस पे दिया है, मतलब एक ऐसे पॉइंट पे आपको टेंजेंट बनाना है जो सर्कल से थोड़ा डिस्टेंस पे है, सर्कल से थोड़ा दूर है, तो आपके दो दो टेंजेंट एक साथ बनेंगे और वो भी इस प्रकार से बनेंगे, याद रखना। यही पूरा फंडा है और यही क्वेश्चंस आते हैं। या तो सिंपल वाला टेंजेंट ड्रॉ करना जो सबसे पहला मेथड बताया वो आएगा, या तो आपका विदाउट यूजिंग सेंटर वाला आएगा, या फिर ये आएगा जो at, at a distance of some 7 centimetre 5 centimetre थोड़ी दूरी पे है वो वाला आएगा। ये तीनों में से एक ना एक क्वेश्चन टेंजेंट में एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन में आएगा, सेकंड क्वेश्चन में आएगा, थर्ड क्वेश्चन में आएगा, या फिर चार क्वेश्चन में आएगा, आपको आएगा ही आएगा। 2 मार्क्स, 3 मार्क्स, 4 मार्क्स जो भी है वो डेफिनेटली आपको पूछा जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, एक लास्ट चीज जो बचा है इस चैप्टर के अंदर का, सब चीज मैंने बता दिया, एक्स्ट्रा चीज क्या पूछ सकता है, चैप्टर के अंदर का क्या पूछ सकता है, लेकिन एक और क्वेश्चन है जो आपको पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो वो भी मैं आपको प्रिपेयर करवा देता हूं, क्योंकि ये मेरा चैप्टर पढ़ाने का मकसद सिर्फ यही था कि आपको पूरा का पूरा मैं करवा लूं। तो ये टेंजेंट का पार्ट यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब कभी-कभी ना एक क्वेश्चन सिमिलैरिटी वाला, इसी के अंदर सिमिलैरिटी वाला और ट्रायंग, अ, सर्कल नहीं, क्या बोलते हैं उसको, ट्रायंगल ड्रॉ करने के लिए पूछता है। तो कैसे ड्रॉ करना है समझ लो, कैसे ड्रॉ करना है समझ लो। तो आपको क्या बोलता है पता है कि समझ लो कि एक आपके पास ट्रायंगल है, ठीक है ना। मैं यहाँ पे आपको एक लाइव एग्जांपल करके दिखाता हूँ, पूरा का पूरा नहीं कराऊंगा क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है, हमने यही चीज पूरा एलएमआर में कराया हुआ है, बस आपको मैं रिवाइज करा लूं। आपको बोला रहेगा कि एक ट्रायंगल है हमारा, समझ लो, जिसका नाम है पीक्यूआर, ठीक है ना, हमारा ट्रायंगल है पीक्यूआर नाम का, ठीक है। और एक यहाँ पे बोल के रखा है उन्हें एक और ट्रायंगल है जिसका नाम है एबीसी, ठीक है ना, समझ लो एक और ट्रायंगल है एबीसी, लेकिन ये पीक्यूआर का जो वैल्यू है ना वो हमें पता है। पीक्यूआर का वैल्यू हमें दिया हुआ है 3.6, 4.2 यहाँ पे है और नीचे आपका 4 है, ठीक है। और हमें बोला है कि ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे को सिमिलर है, यानी ट्रायंगल पीक्यूआर जो है वो सिमिलर है ट्रायंगल एबीसी को। तो हमें पूछा है कि एबीसी का वैल्यू निकाल के दिखाओ और उसके बाद ड्रॉ भी करो। तो एबीसी का वैल्यू भी निकालना है, मतलब इसका जो साइड है इसका वैल्यू भी निकालना है और हमें प्रूफ करके दिखाना है कि ये दोनों, अ, प्रूफ नहीं, सॉरी, ये तो सिमिलर पहले से ही बोल रखा है और ये ड्रॉ करके दिखाना है। ये तो हमारा रफ फिगर हमने बताया, लेकिन एक्चुअल में इसको ड्रॉ करके बताना है। तो कैसे सॉल्व करोगे, हमेशा एक चीज याद रखना कि जब भी आपको बोला रहेगा कि the two triangle are similar to each other, तो हमें पता है corresponding sides of the congruent triangles. इससे क्या होता है, triangle A P Q R is similar to triangle ABC, तो इसका मतलब यह है कि P Q upon A B that will be equal to Q R upon B C and that will be equal to P R upon A C होता है। क्यू होता है reason corresponding sides of the similar triangle, similar है ना दोनों एक दूसरे को, तो corresponding sides of similar triangle के वजह से ऐसा होता है, जिसमें हमें पी क्यू का वैल्यू दिया हुआ है 3.6 अपॉन ए बी का वैल्यू हमें दिया हुआ है नहीं है, ठीक है। क्यू आर का वैल्यू हमें दिया हुआ है 4, बी सी का वैल्यू हमें पता है क्या नहीं है, ठीक है, लेकिन पी आर का वैल्यू हमें दिया है 4.2 और ए सी का वैल्यू मुझे पता नहीं है। अब एक और चीज अगर आप फोकस करोगे यहां पे, इस दोनों ट्रायंगल का एक रेशियो हमें दिया रहता है, हमेशा याद रखना ये दोनों ट्रायंगल का रेशियो दिया है, जो कि है दोस्तों ratio of the corresponding side, ऐसा क्लियरली बोल रखा रहेगा क्वेश्चन में, ratio of the corresponding sides of the triangle is three is to four, यानी ये दोनों ही ट्रायंगल का रेशियो थ्री इज टू फोर दे रखा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है is equal to three by four दे रखा है, तो ये is equal to three by four हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, इतना पहुंच गए ना, उसके बाद करना क्या है, ये एक को लेना है, पहले आपको इसको ले लो, तो ये three point six upon A B और ये किसके बराबर है, थ्री बाई फोर के बराबर हो जाएगा। ये दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, यहां से ए बी का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है ना, जो भी आ जाएगा। उसके बाद फिर इसको ले लो और इसको ले लो, फिर यहां से आपको बी सी का वैल्यू मिल जाएगा, फिर इसको ले लो और इसको ले लो, तो आपको यहां से मिल जाएगा ए सी का वैल्यू। तो आपको मिल जाएगा ए बी मिल गया, बी सी मिल गया, ए सी मिल गया, यानी इसका वैल्यू, इसका वैल्यू और इसका वैल्यू मिल जाएगा। फिर आपको अपने हाथ से स्केल का और, अ, पेंसिल का यूज करके आपको दोनों ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करना है। ट्रायंगल तो बनाने सबको आता है, सबसे पहले एक लाइन खींच दो, जैसे ये बना के दिखाता हूं पी क्यू आर। कैसे बनाओगे पी क्यू आर, नीचे क्या है क्यू आर है, तो क्यू आर के लिए कितना है 4 सेंटीमीटर, तो 4 सेंटीमीटर का नीचे एक लाइन खींच दो सीधा सीधा, इसका नाम क्या है क्यू आर, 4 सेंटीमीटर खींच दो। फिर एक साइड 3.6 है, 3.6 ले लो, क्यू पे रखो, क्यू से पी कितना है 3.6 है, तो क्यू पे रखो, 3.6 का एक आर्क बना लो, आर्क बन जाएगा कंपास रख के 3.6 का। वैसे आर से पी कितना है 4.2, तो फिर 4.2 ले लो स्केल से, माप लो कंपास के अंदर, फिर यहाँ पे रख के यहाँ पे कट मारो, तो जहां पे भी कट मारोगे वो आपका रहेगा, और यहाँ से सीधा सीधा स्केल से आप ज्वाइन कर लेना, बन जाएगा। ये पॉइंट आपका पी रहेगा, ये आपका 3.6, ये आपका 4.2 बन गया ट्रायंगल पी क्यू आर। उसी प्रकार एबीसी का जो वैल्यू निकाला उसका इस्तेमाल करके दूसरा ट्रायंगल एबीसी भी बना लेना, ठीक है, बन जाएगा। और इस प्रकार बनाओगे तो 4 मार्क्स के क्वेश्चन में पूछता है ये कभी-कभी, 4 मार्क्स के या फिर 3 मार्क्स के, तो डेफिनेटली आपको हेल्प होगा। और थोड़ा सा माफी मांगना चाहूंगा क्योंकि मैं बहुत रफली पढ़ा रहा हूं, आप चीज जानते हो ये चीज, ठीक है, बहुत ज्यादा रफली भी पढ़ा रहा हूं, तो इसको आप समझ के लो, क्योंकि मैं ये समझ रहा था कि मैं अगर पूरा पूरा अपने आराम से जो हमारा मेथड है और पूरा पूरा मैं कराने गया तो मुझे लगता है ये 1 घंटे का वीडियो बन जाता, लेकिन मैंने कम समय में 15 से 20 मिनट में होपफुली मैंने ये वीडियो आपको पढ़ा दिया है और आपको जो इन्फॉर्मेशन मुझे देना था वो मैंने दे दिया है। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताना कि ये वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल था, क्या आपको इससे रिवीजन हुआ, क्या आपको सब चीज वापस से रिवाइज हो गया, क्या आपको सब चीज वापस याद आ गया, और क्या आपको अगर इसमें से कोई भी क्वेश्चन पूछ ले, चाहे वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो या फिर एंगल बाइसेक्टर हो या फिर तीनों टाइप के टेंजेंट्स हो या फिर ये सिमिलैरिटी प्लस ट्रायंगल को ड्रॉ करने वाला क्वेश्चन है, क्या आप लोग बिंदास उसको सॉल्व कर सकते हो कि नहीं अपने बोर्ड एग्जाम में आंसर शीट में, जरूर से मुझे कमेंट करके बताना। चलो आज के लिए इतना ही, ये वीडियो इतना ही, और मेरी तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट, सब चीज मेरी तरफ से मैंने कंप्लीट करा दिया, बस आपकी बारी है, प्रैक्टिस करते रहो, अच्छे से पढ़ाई करते रहो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताना, वीडियो पसंद आए दोस्तों, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से करना, क्योंकि बाकी लोग को भी सपोर्ट की जरूरत है, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन, अपने सारे फ्रेंड्स और रिलेटिव को बता देना, ठीक है, और उनको भी बोलना आगे शेयर करने के लिए, ठीक है। फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन होता है उसको तो प्रेस कर लो यार, क्योंकि बेल आइकन ऑन रहेगा तभी आपको नोटिफिकेशन वीडियोस की आती रहेगी, तो प्लीज ऑन कर देना। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.